नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
किसान आंदोलन का आज ग्यारहवां दिन रहा। संयुक्त किसान मोर्चा ने दिल्ली कूच का फैसला 29 फरवरी तक टाल दिया है। किसान मजदूर मोर्चा के कोऑर्डिनेटर सरवण पंधेर ने शाम को खनौरी बॉर्डर पर मीडिया को यह जानकारी दी। इसके पहले शुक्रवार को किसानों ने ब्लैक डे मनाया। शंभू बॉर्डर पर किसानों ने काले झंडे लहराए और काली पट्टियां बांधी। हरियाणा पुलिस ने आंदोलन कर रहे किसान नेताओं के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई का फैसला वापस लिया। इससे पहले गुरुवार को अंबाला पुलिस ने कहा था कि प्रदर्शन के दौरान सरकारी संपत्ति को हुए नुकसान की भरपाई आंदोलनकारी किसान नेताओं से की जाएगी। इसके लिए उनकी संपत्ति कुर्क और बैंक खाते सीज किए जाएँगे। पंजाब सरकार ने खनौरी बॉर्डर पर मरे भटिंडा के किसान शुभकरण के परिवार को एक करोड़ मुआवजा और बहन को सरकारी नौकरी की घोषणा की। हालाँकि परिवार और किसान नेता हत्या के आरोपियों पर एफआईआर दर्ज होने तक शुभकरण का अंतिम संस्कार न करने पर अड़े हुए हैं।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।